हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप काफ़ी अच्छे होंगे। अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ये ghatna chakra bpsc पूर्वावलोकन सामान्य अध्ययन की ये बुक है और ये बिल्कुल नई अपडेट के साथ ये बुक आई हुई है वर्ष 2023 के लिए। और इसके अंदर जो है उन्नीस सौ बिरानवे से लेकर 2022 तक, उन्नीस सौ बिरानवे से लेकर 2022 तक यानी अड़तीसवीं bpsc से लेकर और सड़सठवीं bpsc तक के पेपर जो है इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और ये जो पेपर है ये पूरा जो है सब्जेक्ट वाइज इंक्लूड किया गया है इसके अंदर, जैसे इतिहास का है, पॉलिटी का है, भूगोल का है, इकोनॉमिक्स का है, साइंस का है, इस तरह ये पूरा पेपर जो है इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। और अब तक जो है मैं इतिहास से लेकर और ये अर्थव्यवस्था तक, यानी इतिहास से लेकर और ये पूरा अर्थव्यवस्था तक का पेपर जो है मैं डिस्कस करके, यानी फास्ट रिवीजन मोड में ये सारा पेपर जो है मैं डिस्कस करके और अपने चैनल के ऊपर मैं अपलोड कर रखा हूँ। अगर आपने इन वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप इन वीडियो को देखिए, ये आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आप, आप जानते हैं कि प्रीवियस ईयर से डायरेक्ट क्वेश्चन जो है bpsc में पूछा जाता है, तो अगर आप इस बुक को फोकस कर लीजिएगा तो यहाँ से लगभग आपके एक अप्रॉक्स सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन जो है ये इसी बुक से आपका निकल जाएगा और रिमेनिंग करंट से आप निकाल लीजिए। तो ये aapka selection में एक बड़ा सा योगदान रहता है इस बुक का। तो अभी मैं इसका जो है ये साइंस का पेपर जो है मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा और साइंस के अंदर जो है भौतिकी का, तो ये भी वीडियो जो होगा ये मेरा फास्ट रिवीजन मोड का वीडियो होगा और ये बच्चों के डिमांड पे मैं बना रहा हूँ फास्ट रिवीजन मोड का वीडियो, क्योंकि छोटा-छोटा वीडियो होता है वो आठ से दस बार अपना देख लेते हैं तो उनका रिवीजन जो है ये ऑन शेड्यूल चलते रहता है। जैसे मान लीजिए एक दिन हम ये वीडियो देख लिए, अगले दिन दूसरा वीडियो देख लिए, तो क्रमबद्ध जो है उनका आ, आ, उनका रिवीजन का जो शेड्यूल है वो क्रमबद्ध तरीके से चलते रहता है। तो इसीलिए मैं ये छोटा-छोटा वीडियो बना रहा हूँ। और हाँ, अब तक आपने इन चैन, इन वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप इन वीडियो को देखिए और आ, वीडियो को अंत तक देखा कीजिएगा और एक लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। जो अभी जो मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा वो है भौतिकी का। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं भौतिकी का पेपर। और हाँ, अब तक अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ उसका इन्फॉर्मेशन जो है तुरंत आप तक पहुँच जाए। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
आप यहाँ पे देख सकते हैं ये भौतिकी का पेपर है और इसके अंदर अप्रोक्स सौ क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो चलिए हम लोग फटाफट देखते हैं। कह रहा है कि किसमें न्यूट्रॉन जो है ये नहीं होता है, तो हाइड्रोजन के अंदर जो है न्यूट्रॉन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है एंगस्ट्रॉम की इकाई क्या होती है? तो एंगस्ट्रॉम की इकाई जो होती है, सॉरी एंगस्ट्रॉम इकाई है तो ये वेवलेंथ की इकाई है एंगस्ट्रॉम, यानी तरंग दैर्ध्य की इकाई है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो ये दूरी की इकाई है प्रकाश वर्ष। आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी को मापा जाता है तो ये हर्ट्ज के अंदर मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है घड़ी में प्रयोग होने वाले कार्टज क्रिस्टल होते हैं तो ये सिलिकॉन डाइऑक्साइड का होता है। अगला क्वेश्चन जो है ये हर्ट्ज में क्या माना जाता है, मापा जाता है, तो ये आवृत्ति होगा। अगला क्वेश्चन है विद्युत शक्ति की इकाई है, तो विद्युत शक्ति की जो इकाई है ये वाट है। अगला क्वेश्चन है दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्ध्य की सीमा है, तो ये है उनचालीस सौ से लेकर और छिहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम यूनिट। अगला क्वेश्चन है सौर विकिरण निम्न में से किस परास में दिखता है? तो सौर विकिरण जो है ये 400 से लेकर 700 नैनोमीटर के रेंज में दिखता है। अगला क्वेश्चन है आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है? जो आर्द्रता है ये आपको हाइग्रोमीटर से नापा जाता है। दाब की इकाई क्या है? तो दाब की इकाई जो है न्यूटन पर वर्ग मीटर है। दाब का मात्रक क्या है? तो देखिए दाब का मात्रक जो है इसमें आपने देखा है ऊपर में न्यूटन वर्ग, सॉरी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, और इसमें जो है इसके पास्कल होते हैं दाब का, तो इसके अंदर कोई नहीं है ऐसा, तो इसके हो जाएंगे ई। निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? अदिश राशि की बात बता रहा है, तो ये जो है दाब जो है आपके यानी प्रेशर जो है अदिश राशि है। निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? तो ये विकृति का जो होता है ये मात्रक नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है सही कथन को चुनिए। तो देखिए इसमें जो है लाल रंग का जो तरंग दैर्ध्य है ये बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा होता है, तो ये बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है जब दिन में पानी पर साबुन की फिल्में दिखाई देती है तो यह सुंदर रंग दिखती है, इस घटना का कारण क्या है? तो ये जो है प्रकाश का व्यक्तिकरण के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित हिस्सा क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है न्यूक्लियस। अगला क्वेश्चन है एक ठोस के सीधे गैस में परिवर्तन को क्या कहते हैं? जो ठोस है ये सीधा गैस के अंदर परिवर्तित हो जाता है, इसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन।
अगला क्वेश्चन है, वह ताप बिंदु जिस पर ठोस, द्रव और गैसीय अवस्था एक साथ रह सकती है वो क्या कहलाता है? वह त्रिक बिंदु कहलाता है, यानी ट्रिपल पॉइंट कहलाता है। कॉस्मिक किरणें, कॉस्मिक किरणें ये हैं अप आवेशित कण होते हैं। अगला क्वेश्चन है, टू जी स्पेक्ट्रम में जी जो है ये क्या है? तो ये जनरेशन को इंडिकेट करता है। रडार का आविष्कार आविष्कारक कौन था? तो राडार है, इसके आविष्कारक जो है ये रॉबर्ट वाटसन है। अगला क्वेश्चन है, गॉड पार्टिकल है, तो गॉड पार्टिकल जो है ये हिग्स बोसोन है। अगला क्वेश्चन है, सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था, ये 1930 में प्राप्त हुआ था उनको। और यहाँ पे हम लोग इस डाटा को एक बार देख लेते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा है तो इसलिए मैं इसको आपके साथ अभी डिस्कशन कर ले रहा हूँ। रविंद्रनाथ ठाकुर जो हैं इनको साहित्य के अंदर नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और सीवी रमन को भौतिकी में मिला था 1930 में। हरगोविंद खुराना को चिकित्सा में मिला था 1968 के अंदर। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर की बात करते हैं तो इनको भौतिकी में मिला था 1983 में। मदर टेरेसा की बात करते हैं तो इनको शांति में मिला था 1979 में। और अमर्त्य सेन की बात करते हैं तो ये अर्थशास्त्र में उन्नीस में मिला था। कैलाश सत्यार्थी जी की बात करते हैं तो इनको शांति का मिला था 2014 में। और वी रामाकृष्णन की बात करते हैं तो इनको जो है रसायन में मिला था 2009 में। और अभिजीत बनर्जी की बात करते हैं तो इनको अर्थशास्त्र में मिला था 2019 में। ये डाटा आप याद कर लीजिएगा बाई ईयर, ईयर के साथ आप इस डाटा को याद कीजिएगा तो ये काफ़ी आपके लिए अच्छा रहेगा। टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो टेलीस्कोप की खोज जो है गैलीलियो ने की थी। इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो ये राइट्स ब्रदर्स ने किया था। अगला क्वेश्चन है, एक माइक्रोन बराबर है, तो एक माइक्रोन जो है वन बाई थाउजेंड मिलीमीटर के बराबर है। फोर्टी डिग्री सेल्सियस का मान जो है ये फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होता है? तो देखिए जब हम लोग इसको ये फार्मूला को आप याद कर लीजिए और जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा 104 आ जाता है, तो ये आ जाता है इतना। क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है, तो क्रोमेटोग्राफिक तकनीक का जो प्रयोग होता है एक मिश्रण से पदार्थ को अलग करने में क्रोमेटोग्राफिक पदार्थ उसका हम लोग उपयोग करते हैं। लोकल की काल अवधि, सॉरी लोलक की काल अवधि यानी टाइम पीरियड कितना होता है? काल अवधि ये किसके ऊपर निर्भर करता है, कह रहा है क्वेश्चन के अंदर, तो ये लंबाई के ऊपर निर्भर करता है।
बल गुणनफल है, बल जो है ये गुणनफल है द्रव्यमान और त्वरण का। त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है? तो त्वरण ज्ञात करने का जो सही सूत्र है v minus U by T है। निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? तो सदिश जो है ये आयतन जो है, वॉल्यूम जो है सदिश राशि नहीं है। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होता है? तो देखिए संवेग को हम लोग, सॉरी हाँ, P equal to M भी होता है, तो इसको हम लोग संवेग बोलते हैं और वेग को हम लोग V बोलते हैं, तो V से V cancel हो गया तो मास हमको मिल जाता है, तो ये हो जाता है हमारा कहाँ, द्रव्यमान। एक किलोमीटर दूरी तात्पर्य है एक हजार मीटर के, एक पिकोमीटर बराबर है तो ten to power minus twelve gram के, सॉरी एक पिकोग्राम की बात कर रहा है, मीटर की नहीं। अगला क्वेश्चन है, अगर आप एक लिफ्ट में खड़े हैं और लिफ्ट के फर्श पर आपके भार द्वारा लग रहा बल जो होगा वो लिफ्ट के 9.8 मीटर पर सेकंड के त्वरण से नीचे आते समय शून्य होगा। अगला क्वेश्चन है, यदि एक पंख, एक रबर की गेंद और एक लकड़ी की गेंद निर्वात में एक समान ऊंचाई से स्वतंत्रता पूर्वक एक साथ गिरा रहे हैं तो तीनों जो है ये साथ में आएगा, तीनों एक साथ जमीन पे आता है। अगला क्वेश्चन है, कह अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि वायु में ध्वनि तरंग होती है, तो वायु के अंदर जो ध्वनि तरंग होती है ये अनुदैर्ध्य तरंग होती है। अगला क्वेश्चन है, रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को किसके द्वारा पृथक किया जा सकता है? तो देखिए रेत और नेफ्थलीन की बात करता है तो नेफ्थलीन जो है ये उड़ने वाला पदार्थ है, तो इसको हम लोग कैसे करेंगे, ऊर्ध्वापतन सब्लिमेशन से। अगला क्वेश्चन है, विद्युत शक्ति की इकाई है, तो विद्युत शक्ति की जो इकाई होती है वो होता है वाट। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सही सुमेलित नहीं है, तो देखिए वोल्ट मीटर की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये पोटेंशियल डिफरेंस यानी ये सही है, विभवांतर। एमीटर की बात करते हैं तो विद्युत धारा ये भी बिल्कुल सही है। पोटेंशियोमीटर की बात करते हैं तो विद्युत वाहक बल ये भी बिल्कुल सही है। गैल्वेनोमीटर की बात करते हैं तो ये विद्युत प्रतिरोध ये गलत है, विद्युत प्रतिरोध मतलब होता है रेसिस्टेंस की बात कर रहा है जो गैल्वेनोमीटर, ये गलत है, इसके आंसर हो जाएंगे ये। टरबाइन और डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? तो देखिए ये होता है मैकेनिकल एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी को हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं टरबाइन या फिर डायनेमो से हम लोग अगर बिजली प्राप्त करते हैं तो। 100 वाट का बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली का खर्च होगा। देखिए अगर 100 वाट का बल्ब है तो इसको आप याद कर लीजिए किलो वाट आवर, ये एक फार्मूला होता है किलो वाट आवर, आप इसी से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। जो यहाँ पे आप यहाँ पे देख रहे हैं बनाए होंगे ये एक यूनिट है इसका आंसर।
आप इस पे इसको पुट कीजिए, है ना। ये वाट जो है किलो वाट में दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे किलो वाट में दिया हुआ है और यहाँ पे वाट में दिया हुआ है, तो आप इसको किलो वाट में कन्वर्ट कर लीजिएगा वाट को, और ये जो घंटा दिया हुआ है ये दस लिख दीजिएगा और मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, हज़ार से डिवाइड कर दीजिएगा, एक यूनिट आ जाएगा। दो समांतर प्रतिरोध वाले सर्किट का कुल प्रतिरोध जो है ये इतना ओम है, और यदि एक प्रतिरोध का मान जो है ये इतना ओम है तो दूसरे प्रतिरोध का मान की बात कर रहा है यहाँ पे। तो आप यहाँ पे दिया हुआ है, इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये एक फार्मूला होता है जो यहाँ पे लिखा हुआ भी है। अगर हम लोग पैरेलल की बात कर रहे हैं तब, अगर सीरीज की बात करेंगे तो सीधा R one plus R two हो जाएगा आर इक्विवेलेंट. लेकिन अगर हम लोग पैरेलल की बात करते हैं R one plus R two, अगर हम लोग पैरेलल की बात करते हैं तो one by R equal to क्या होता है, one by R one plus one by R two. जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा कुछ इस तरह के आता है और यही हमारा आंसर हो जाता है। तो इसका हो जाएगा आंसर हो जाएगा four point seven zero kilo ohm. एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है तो ये होता है अमोनियम क्लोराइड। डायनमो, डायनमो जो है ये क्या करता है, डायनमो क्या करता है, ये है यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। विद्युत मोटर, विद्युत मोटर में है तो विद्युत मोटर क्या करता है, ये करता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है विद्युत मोटर। विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है, तो विद्युत धारा जो है ये नापा जाता है एमीटर के थ्रू। विद्युत धारा किस उपकरण से नापी जाती है, तो ये एमीटर के थ्रू नापा जाता है। प्रकाश में सात रंग होते हैं और रंगों को अलग करने का क्या तरीका है, तो ये प्रिज्म के थ्रू हम लोग इसको अलग कर लेते हैं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। यदि किसी ऐनक के लेंसों की शक्ति प्लस टू डायोप्टर हो तो इसकी फोकस दूरी क्या है। देखिए इसका एक फार्मूला होता है ये वाला, F is equal to one by D. तो आप इस फार्मूला को याद कर लीजिए। F का मतलब होता है फोकस दूरी और D का मतलब होता है लेंस की क्षमता। तो अगर यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, प्लस टू डायोप्टर इसकी पावर दिया हुआ है, पावर ऑफ लेंस दिया हुआ है, तो पावर ऑफ लेंस जो है ये मतलब क्षमता है प्लस टू है, तो इसको जब हम लोग वन बाई टू लिखेंगे तो ये हाफ आ जाएगा, हाफ यानी फिफ्टी सेंटीमीटर। तो यहाँ पे है कोई फिफ्टी सेंटीमीटर, तो ये इसके आंसर हो जाएंगे। आप किसी भी किसी के पास भी पढ़ने जाएगा आपको यही फार्मूला बताएगा और इसी पे इसको सॉल्व करा देगा, दस मिनट समय बर्बाद करके। चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है, तो चुंबकीय सुई जो है ये नॉर्थ के तरफ संकेत करती है, उत्तर के तरफ। श्वेत प्रकाश की नली में कैसे पैदा हो करते हैं, ये श्वेत प्रकाश जो है नली के अंदर कैसे पैदा करते हैं, तो ये जो है हम लोग पैदा करते हैं ये तंतु को गर्म करके।
आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस कार्य पर मिला है? तो आइंस्टीन को जो नोबेल प्राइज मिला है ये मिला है प्रकाश विद्युत प्रभाव के कारण। अगला क्वेश्चन है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो विद्युत उत्पन्न करने के लिए जो है ये यूरेनियम का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। कमरे को ठंडा किया जा सकता है संदीप्त गैस को छोड़कर। आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? तो ये पदार्थ है टीन और शीशे की एक मिश्र धातु। निम्न में से कौन सा ऊष्मा का सबसे अधिक कुचालक है? तो ऊष्मा का जो सबसे अधिक कुचालक है वो है पारा। अतिचालक का लक्षण है, अतिचालक का लक्षण क्या है? ये शून्य परागम्यता। अगला क्वेश्चन है, गर्म करने पर एक अर्धचालक का प्रतिरोध क्या होता है? जब गर्म करते हैं हम लोग तो ये अर्धचालक की यानी सेमीकंडक्टर की बात कर रहा है, तो इसका जो है ये घटता है। ठंडक के दिनों में लोहे के गुटकों और लकड़ी के गुटकों को प्रातः काल छुएं तो लोहे का गुटका जो है ये ठंडा लगता है, क्योंकि लोहा जो होता है ये ऑब्जर्वर होता है। ये लोहे की तुलना, लकड़ी के तुलना में लोहा जो होता है ये ऊष्मा का अच्छा चालक होता है। एक पंखा गर्मी के मौसम में आराम की अनुभूति पैदा करता है, क्योंकि क्योंकि हमारा पसीना तेजी से वाष्पित हो जाता है, इसीलिए। अगला क्वेश्चन है, कमरे में रखा रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलकर आप अंततः कमरे को थोड़ा गर्म कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है, यदि रेफ्रिजरेटर के दरवाजे कुछ घंटे के लिए खुले छोड़ दें तो कमरे का तापमान क्या होगा? कमरे का तापमान जो होगा वो बढ़ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन करें। तो आइए हम लोग देखते हैं गलत कथन कौन सा है। देखिए, अगर हम लोग कपास गर्मियों कपास गर्मियों में कपड़े के रूप में उपयोग के लिए उपयोग के लिए उपयुक्त है क्योंकि यह नमी को अवशोषित करता है, तो ये बिल्कुल सही है। और सीडी बनाने के लिए पॉलीकार्बोनेट का उपयोग किया जाता है, तो ये भी सही है। एक्रेलिक को कृत्रिम रेशम भी कहा जाता है क्योंकि यह कपास तैयार कपास से तैयार होता है लेकिन रेशम की तरह चमकता नहीं है, ये गलत है। दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं तरंग दैर्ध्य। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से कौन सी नहीं बदलता या फिर बदलती है? तो ये फ्रीक्वेंसी जो है ये नहीं बदलता है। पढ़ने में काम आने वाले ग्लास लेंस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? तो ये है उत्तल लेंस।
दर्पण के सामने खड़े एक व्यक्ति को अपना प्रतिबिंब अपने से बड़ा लगता है, इसका तात्पर्य है कि दर्पण का जो प्रकार है वो क्या है, वो अवतल दर्पण है। ध्वनि का वायु में वेग अनुमानित है, ध्वनि का वायु में वेग जो है अनुमानित है, तो ये है 330 मीटर पर सेकंड। प्रकाश विकिरणों की प्रकृति होती है, तो प्रकाश विकिरणों की प्रकृति जो होती है तरंग एवं कण दोनों में समान होता है। आकाश नीला लगता है क्योंकि क्योंकि लघु तरंग दीर्घ तरंग की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्ण होती है, इसीलिए। रात के समय खुले आकाश में तारों के टिमटिमाने को किससे समझा जा सकता है? तो यह है प्रकाश का अपवर्तन। पानी का घनत्व अधिकतम होता है, ये पानी का जो डेंसिटी है अधिकतम होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड पे। 50 डिग्री सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट स्केल में क्या होगा? तो ये फार्मूला है, आपको हम बोले थे पीछे भी, इसको ध्यान में रखिएगा। और ये इस फार्मूला पे आप अगर इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये 122 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बर्फ का एक टुकड़ा पानी में लबालब भरे बीकर में तैर रहा है, जबकि पूरी बर्फ पिघल जाए तब उसका लेवल जो होगा पानी नहीं, ये गिरेगा नहीं, कहाँ गया, जल स्तर नहीं बदलेगा, ये हो जाएगा इसका आंसर। वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण क्या है? Surface tension. अगला क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा सयानता होती है, तो ये होती है शहद के अंदर सबसे ज्यादा सयानता होती है। अगला क्वेश्चन है, महासागर की ऊंची जल तरंगे कैसे आती है? तो ये आती है चंद्रमा से। जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो उसका जो है द्रव्यमान, सॉरी भार, भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा, यही होगा। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि क्योंकि इसके अंदर जो होते हैं ये उच्च दाब के कारण पानी जो होता है उच्च तापमान पर उबलने लगता है, इसीलिए हाई प्रेशर के कारण। सौर ऊर्जा निम्न में से किससे प्राप्त होती है? तो सौर ऊर्जा जो है ये सूर्य से प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है, सूर्य पर ऊर्जा का जो निर्माण होता है ये नाभिकीय संलयन के कारण। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? तो ये छोड़ा गया था 19 अप्रैल 1975 को।
वर्ष दीर्घतम होता है, तो वर्ष जो है यह दीर्घतम होता है प्लूटो पर। विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, तो विद्युत चुंबकीय तरंगों का जो वेग है ये होता है three into ten to power eight metre per second. सूर्य के प्रकाश का धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय लगभग कितना है? तो ये है साढ़े आठ मिनट। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है, तो ये अभी हमने आपको बताया था, पीछे भी एक वीडियो मैंने बनाया था उसमें बताया था कि आठ मिनट उन्नीस सेकंड को आप याद कर लीजिएगा और अप्रॉक्स जो है अगर साढ़े आठ मिनट आपके ऑप्शन में है तो आप लगा सकते हैं। अगर ऑप्शन चार होता तो ये आठ मिनट सही हो जाता, लेकिन चार नहीं है तो इसीलिए ये इसका ऑप्शन हो जाएगा। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह जो है ये बृहस्पति है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? तो ये फास्ट जो है ये कंप्यूटर की भाषा नहीं है, ठीक है। और बेसिक सी और फोर्ट्रान जो है ये कंप्यूटर की भाषा है, लेकिन फास्ट जो है कंप्यूटर की भाषा नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी धातु जो है रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में उपयोग होती है? तो ये है टंगस्टन। निम्न में से कौन सी धातु जो है अर्धचालक यानी सेमीकंडक्टर के रूप में ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है? तो ये होती है जर्मेनियम। अगला क्वेश्चन है, परमाणु नाभिकीय के अवयव है, तो ये है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? तो अगर हम लोग गलत की बात करते हैं तो हमारा जो नाभ नाभिक के अंदर जो है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति होती है। अभी तो हमने ऊपर में पढ़ा था कि नाभिक के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं आ गया, यही जो है गलत है। निम्नलिखित में से कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है? तो वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार जो है सौर ऊर्जा है। परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, तो परमाणु बम जो है ये नाभिकीय विखंडन पर काम करता है। हाइड्रोजन बम किसके सिद्धांत पर आधारित है? तो हाइड्रोजन बम जो है ये अनियंत्रित संलयन प्रतिक्रिया पे काम करता है। वायु में कौन सी नोबेल गैस नहीं है? तो वायु के अंदर जो है रेडान नहीं है, आप इसको ध्यान में रखिएगा, काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाता है। बिजली की खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है? तो बिजली के खपत का बिल जो है ये आपके वाट के ऊपर आधारित होता है। किलोवाट आवर मैंने आपको बताया था, इसका किलोवाट आवर इसका यूनिट होता है। निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु है, तो सबसे भारी धातु जो है ये यूरेनियम है। इनसैट टू ए कब छोड़ा गया था? तो इनसैट टू ए जो है ये 10 जुलाई उन्नीस सौ बिरानवे को छोड़ा गया था और ये उस समय का क्वेश्चन है, तो आप भी आप इस समय का क्वेश्चन पढ़ के जाइएगा। तो इसी के साथ जो है PHYSICS का 102 क्वेश्चन जो है यहीं पे एंड होते हैं। और अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका इन्फॉर्मेशन जो है तुरंत आप तक पहुँच जाए। और एक लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। Thank you for watching.